नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है Ndc निःशुल्क क्लासेस में। स्वागत है आप सभी का। और आज की क्लास जो होगी वो है एकांकी विधा को लेकर। जैसा कि आप देख पा रहे हो एकांकी विधा है ना, ये लीजिए, ये आप लोगों का जो समर्पण या आप लोगों की नियमितता या फिर आप लोगों का जो डेडिकेशन, समर्पण एक ही बात होती है, डेडिकेशन मतलब क्लासेस के प्रति जो आपकी भावना है उसको देखते हुए आज यूँ मान लीजिए कि जब आप ये क्लास देख रहे होंगे तब मैं आउट ऑफ राजस्थान होऊँगा। ये बहुत बड़ी बात है कि ऐसा लगता है कि मतलब जब यहाँ से मतलब बीकानेर से जब यहाँ हम बाहर जाने लगते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो दिमाग में आती है वो यही आती है कि कितने समय के लिए जाना है और वापस कब पहुँच पाएंगे, क्योंकि हमें क्लास लेनी है, क्योंकि क्लास नौ बजते ही तो ऐसा डर लगता है कि आपका मैसेज ज़रूर आएगा। ये चीज़ रहती है दिमाग में। जैसे टेस्ट वगैरह, और मैं आपसे कहता हूं अगर बाई चांस कभी टेस्ट लेट हो जाए ना तो भी आप घबराएं नहीं, ले, लेट होगा तो यकीनन कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी तो ही लेट होगा, अदरवाइज लेट नहीं होगा। तो इसीलिए कभी घबराए नहीं। फिर भी मैसेज आ जाता है आपके पास कि भाई टेस्ट कल सुबह होगा या फिर कब होगा, दोपहर में होगा, शाम को होगा। खैर चलिए हम एकांकी विधा करते हैं। अब, अब जो आने वाली विधाएं हैं ना, उन विधाओं में आपको ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है। अब विधाएं सारी ट्रिकी रहेगी, थोड़ी सी चीज आपको याद करनी पड़ेगी, ज्यादा आपको याद नहीं करनी। अब जैसे एकांकी विधा, हम नाटक और एकांकी में अंतर होता है। नाटक में कई अंक होते हैं, इसमें एक अंक होता है, है ना। सबसे बड़ा अंतर तो यही माना जाता है। इसके अलावा जैसे, अ, नाटक जो होता है उसमें कथा का सांगोपांग विस्तार होता है, जबकि एकांकी में किसी एक घटना या एक कथा का जो है वर्णन किया जाता है। वहीं मान लो जैसे, अ, नाटक जो होता है उसमें क्या होता है कि अंत तक कुतूहल बना रहता है, जबकि एकांकी में सिर्फ प्रारंभ में कुतूहल रहता है, धीरे धीरे हम उस कुतूहल को समाप्त करने की ओर जाते हैं। तो यही चीज एकांकी विधा में देखने को मिलती है। अब सबसे पहले एकांकी के प्रवर्तक या जनक को लेकर जब बात आती है तो जैसे दो तीन जने हैं। सबसे पहले एबीसी थोड़ी देखना है, ऑब्जेक्टिव थोड़ी है, हाँ। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद, कुछ विद्वान कहते हैं कि जयशंकर प्रसाद हैं, तो वहीं कुछ विद्वान ये कहते हैं कि नहीं साहब, राम कुमार वर्मा है। एकांकी का जो जनक है राम कुमार वर्मा है। तो वहीं कुछ व्यक्ति कहते हैं नहीं साहब, ये तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है, हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र है, ये एकांकी विधा के जनक है। अब बात आती है कौन किस किस को मानता है। तो सबसे पहले जयशंकर प्रसाद को मानने वाले जो व्यक्ति हैं वो कौन कौन है, तो उसमें आपको दो नाम याद रखने हैं। एक तो नाम याद रखना है नगेंद्र, और एक नाम याद रखना है अज्ञेय। ये दोनों विद्वान कहते हैं कि एकांकी विधा का जो जनक है वो है जयशंकर प्रसाद, है ना। तो ये प्रथम एकांकीकार को लेकर जो बात है, बात आती है रामकुमार वर्मा को लेकर, तो आपने एक नाम सुना होगा रामनाथ सुमन। क्या नाम सुना होगा? रामनाथ सुमन। ये हैं, ये कहते हैं कि नहीं, आ, जो प्रथम एकांकीकार हैं वो हैं रामनाथ सुमन, जबकि भारतेंदु हरिश्चंद्र को मानने वाले व्यक्ति हैं डॉक्टर सत्येंद्र। कौन है? डॉक्टर सत्येंद्र। ये तीनों विद्वान हैं, अलग-अलग एकांकीकार को मानते हैं। जयशंकर प्रसाद को मानते हैं कुछ विद्वान, कुछ रामकुमार वर्मा, कुछ भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इसमें यूं हो, प्रसिद्ध आपको पता है एकांकीकार के रूप में रामकुमार वर्मा है, है ना, जबकि जयशंकर प्रसाद ने सबसे पहले एकांकी लिखने लिखना प्रारंभ कर दिया था। तो ये थोड़ा सा अंतर आप जरूर ध्यान रखें। और बाकी इसमें ये बताने की जरूरत नहीं है कि कितना अंतर था, क्या था, मतलब जैसे एक अंक का है, मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस है वो हमें परीक्षा में नहीं पूछा जाता है, क्योंकि थ्योरिकल पेपर नहीं है, जो पेपर है वो सारे रिटर्न के हैं। चलिए अब हम चलते हैं। तो सबसे पहले हम जब प्रश्न आता है कि आधुनिक ढंग हिंदी का सबसे पहला एकांकी किसने लिखा, तो वो है एक घूंट, उन्नीस सौ उनतीस, जयशंकर प्रसाद। तो हिंदी का सर्वप्रथम एकांकी एक घूंट है, और वो घूंट दोनों ने ली थी, जयशंकर प्रसाद ने, दोनों यानी उन्नीस सौ उनतीस में एक घूंट, ये सबसे पहला एकांकी। लेकिन उसके बाद सेकंड नंबर एकांकी, द्वितीय एकांकी जो है वो बादल की मृत्यु, ये द्वितीय एकांकी है, लेखक रामकुमार वर्मा। तो जो विद्वान इस इनको प्रथम एकांकीकार मानते हैं उसके पीछे रीजन ये है, वो रीजन क्या है? वो रीजन ये है कि पश्चिमी ढंग के आधार पर प्रथम एकांकी किसने लिखा था। आधुनिक ढंग, पश्चिमी ढंग, देखो लैंग्वेज को समझना, आधुनिक ढंग के आधार पर प्रथम एकांकी किसने लिखा? जयशंकर प्रसाद ने एक घूंट लिखा। प्रथम एकांकी किसने लिखा? जयशंकर प्रसाद ने लिखा। पश्चिमी ढंग के आधार पर प्रथम एकांकी किसने लिखा? रामकुमार वर्मा ने बादल की मृत्यु लिखा। तो ये चीज होती है। हिंदी का प्रथम एकांकी रामकुमार वर्मा का माना जाता है, लेकिन पश्चिमी आधार पर, जबकि आधुनिक ढंग के आधार पर एक घूंट उन्नीस सौ अड़तीस जयशंकर प्रसाद के एकांकी को हिंदी की प्रथम एकांकी माना जाता है। समझ गए बात आप? अब जो आर वर्मा यानी राम कुमार वर्मा, राम कुमार वर्मा, इनके कुछ एकांकी आपके सामने यहां लिखे हुए हैं, आप देख पा रहे हो। देखो बादल की मृत्यु, ये तो हमने तीन बार पढ़ लिया, बादल की मृत्यु। आपने ये भी पढ़ा होगा पृथ्वीराज की आंखें, आपने ये भी पढ़ा होगा रेशमी टाई, आपने ये भी पढ़ा होगा पांच जन्य, लेकिन आपने ये पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है उत्सर्ग, आपने ये पढ़ा है या नहीं पढ़ा है प्रतिशोध, आपने ये पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है औरंगजेब की आखिरी औरंगजेब की आखिरी रात, क्या आपने ये पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? औरंगजेब की आखिरी रात में क्या हो रही थी? गुरुजी औरंगजेब की आखिरी रात में रिमझिम हो रही थी। अच्छा, तो रिमझिम के बाद क्या हुआ? रिमझिम के बाद ये हुआ, आ, रिमझिम, रिमझिम, हाँ रिमझिम के, हाँ इंद्रधनुष, रिमझिम के बाद क्या हुआ? इंद्रधनुष निकला। अच्छा, इंद्रधनुष निकला, तो इंद्रधनुष किसने देखा? अरे गुरुजी इंद्रधनुष जो है बापू ने देखा। बापू ने देख के क्या किया? बापू ने देख के एक दीपक जला दिया। क्या किया बापू ने देख के? एक दीपक जला दिया, जिसे बोलते हैं दीपदान। दीपदान, बापू ने देख के दीपदान कर दिया। अच्छा, दीपदान देख के क्या हुआ? दीपदान देखते ही कौमुदी महोत्सव स्टार्ट हो गया। कौमुदी महोत्सव स्टार्ट हो गया। अच्छा, तो कौमुदी महोत्सव में फिर क्या हुआ? काम कंदला आई थी साहब। काम कंदला एक, एक लड़की का नाम है, एक नर्तकी का नाम है, काम कंदला आई थी, है ना। काम कंदला को देखकर ऋतुराज, ऋतुराज प्रसन्न हो गए। क्या प्रसन्न हो गए? ऋतुराज प्रसन्न हो गए, जिसके कारण उन्होंने एक विभूति, पृथ्वीराज चौहान को क्या कहा? एक विभूति कहकर संबोधित किया था। और ये बात किसको अच्छी लगी? ये बात लगी चारू मित्रा को अच्छी लगी। ये बात किसको अच्छी लगी? चारू मित्रा को अच्छी लगी। और चारू मित्रा को अच्छी लगी, इस कारण से बादल को ये बात बुरी लगी, तो बादल की हो गई मृत्यु। पृथ्वीराज की आंखें थी वो रेशमी टाई से बांधकर पांच जन्य, रेशमी टाई से बांधकर पांच जन्य का पाठ किया गया। ये रामकुमार वर्मा की खूब सारी एकांकियां हैं जिसे मैंने बहुत बहुत अलग अंदाज में जो है तैयार कर रखा है। इस तरह से तैयार कर रखा है कि औरंगजेब की आखिरी रात रिमझिम हो रही थी। <clears throat> औरंगजेब की आखिरी रात रिमझिम हो रही थी। रिमझिम होने के बाद अक्सर हम देखते हैं कि इंद्रधनुष आपको दिखाई देता है आसमान में। इंद्रधनुष दिखाई दिया, लेकिन सबसे पहले इंद्रधनुष दिखाई दिया था बापू को। बापू को जब इंद्रधनुष दिखाई दिया तो बापू ने फटाफट दीपदान कर दिया। दीपदान को देखते ही तुरंत कौमुदी महोत्सव होने लगा। क्या होने लगा? कौमुदी महोत्सव। कौमुदी महोत्सव इसलिए हुआ था क्योंकि कुछ व्यक्ति, कुछ, आ, कुछ व्यक्ति ऐसे थे जो प्रतिशोध लेना चाहते थे, अपने प्राणों का उत्सर्ग करना चाहते थे, इसीलिए प्रतिशोध और उत्सर्ग। और उनके प्रतिशोध और उत्सर्ग की भावना को देखकर काम कंदला आई। काम कंदला जब यहां पहुंची तो काम कंदला को देखकर ऋतुराज प्रसन्न हुआ और उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को जो है वो कह दिया, क्या कह दिया? विभूति कहकर संबोधित किया। इससे प्रसन्न हो गई चारू मित्रा, प्रसन्न हो गई, जिसको देखकर बादल की मृत्यु हुई और पृथ्वीराज की आंखों को रेशमी टाई से बांध दिया और पांच जन्य का पाठ किया गया। बस अब मुझे बताओ, आपको कौन कहता है रामकुमार वर्मा की सारी एकांकियां याद नहीं होती? अरे एकांकियों में सबसे ज्यादा आपको याद ही रामकुमार वर्मा की करनी पड़ेगी। तो रामकुमार वर्मा की एकांकियां एक बार बोर्ड पे मत देखना ईमानदारी से, तुम्हें भी पता चलना चाहिए कि Narendra Dan Charan सर से आप पढ़ रहे हो तो ये जो Narendra Dan Charan के आगे जो सर शब्द, जो एक बहुत ही सम्माननीय शब्द है, ये जो लगाने में मुझे 10 साल लग गए, ये क्यों लगे, आखिर ऐसी क्या खास बात थी जिसके कारण आप लोगों को अच्छा लगा? तो वो यही अंदाज है कि राम कुमार वर्मा की एकांकियां जब याद करने लगो तो सबसे पहले आपको औरंगजेब याद आना चाहिए। औरंगजेब की आखिरी रात, राम कुमार वर्मा की एकांकियों को याद करने का सबसे बेस्ट तरीका बताता हूं। राम कुमार वर्मा की प्रमुख एकांकियां इस प्रकार है। औरंगजेब की आखिरी रात, औरंगजेब की आखिरी रात रिमझिम हो रही थी। रिमझिम के बाद हमने देखा कि एक इंद्रधनुष हमें दिखाई दे रहा है। इंद्रधनुष को सबसे पहले देखा किसने? बापू ने देखा। बापू ने जैसे ही इंद्रधनुष को देखा तुरंत दीपदान कर दिया। दीपदान करने के बाद कौमुदी महोत्सव प्रारंभ हुआ। कौमुदी महोत्सव प्रारंभ हुआ किस लिए? क्योंकि कौमुदी महोत्सव के माध्यम से कुछ लोग प्रतिशोध लेना चाहते थे, अपने प्राणों का उत्सर्ग करना चाहते थे, इसीलिए प्रतिशोध और उत्सर्ग इनकी दो एकांकियां हैं। प्रतिशोध लेना चाहते थे, उत्सर्ग करना चाहते थे। यह बात जब काम कंदला को पता चली तो काम कंदला वहां पर आ पहुंची और काम कंदला ने काम कंदला को देखकर ऋतुराज यानी वसंत ऋतुराज प्रसन्न हुआ। एकांकी का नाम है ऋतुराज। ऋतुराज ने पृथ्वीराज चौहान को विभूति कहकर संबोधित किया तो विभूति कहने पर जो है अपने चारू मित्रा प्रसन्न हुई। चारू मित्रा के प्रसन्न होते ही बादल की मृत्यु हो गई। बादल की मृत्यु होते ही पृथ्वीराज की आंखों पर रेशमी टाई बांधकर पांच जन्य का पाठ किया गया। ये लीजिए साहब, ये सारी जो है आ राम कुमार वर्मा की एकांकियां हैं। अगर आनंद आ गया हो, आज तक पढ़ते हुए इतने साल हो गए, कभी तुम्हें अगर सारी एकांकियां इस तरह से याद हुई हो तो मुझे कह दीजिए, वीडियो को भले सारे डिसलाइक कर देना, और वरना वीडियो पे डिसलाइक करने वाले भी सुन लें कि उसे लाइक करके जाएं कि इस तरह से भी पढ़ा जाता है। ये जो आगे टैग लिखता हूं मैं कि पढ़े वैसे, अरे यार इस बार तो लिखा ही नहीं, हाँ लिखा, ऐसी बात तो हो ही नहीं सकती। पढ़े वैसे हमने पढ़ा जैसे, ये यूं ही नहीं लिखा जाता है, ठीक है। चलिए आपको आनंद आना चाहिए। भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र। भुवनेश्वर प्रसाद मित्र, मिश्र की जो मृत्यु हुई थी वो कैसे हुई मैं आपको बताता हूं। भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र की मृत्यु जो हुई थी, एक आदमखोर से उनकी मुलाकात हो गई थी। किससे मुलाकात हुई? आदम को। कितने बजे हुई? सवा आठ बजे। अच्छा, उस आदमखोर के पास क्या थे? तांबे के कीड़े थे। किसने देखा? फोटोग्राफर ने देखा। फोटोग्राफर के सामने, फोटोग्राफर के सामने सवा आठ बजे तांबे के कीड़े लेकर आदमखोर अपने पूरे कारवे के साथ आया और उसने भुवनेश्वर प्रसाद को मार दिया।
उर्जी कहीं बोल रहे हो, गजब, शानदार, अद्भुत, साधु साधु, आनंद आना चाहिए। भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र की मृत्यु आदमखोर के कारण हुई थी। सवा आठ बजे तांबे के कीड़े लेकर आया था। तांबे के कीड़े के साथ अपने पूरे कारवें के साथ फोटोग्राफर के सामने इनकी मृत्यु हुई थी। भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र की मृत्यु जो हुई थी वो फोटोग्राफर के सामने हुई थी। आदमखोर तांबे के कीड़े लेकर आया था पूरे कारवां के साथ में। ये लो, याद हो गई? नहीं याद हुई है तो मुझे बोल दो, नहीं याद हुई है तो मुझे बोल दो, याद हो गई मैं जानता हूं। जगदीश चंद्र माथुर की बात करता हूं। कौन जगदीश चंद्र माथुर? मैंने पिछली क्लास में, पिछली क्लास में कहा था क्या? मैंने कहा था ये एकांकीकार के रूप में ज्यादा प्रसिद्ध हैं। ये वही जगदीश चंद्र माथुर है। अरे माथुर साहब, माथुर मथुरा, माथुर मथुरा, मथुरा के पेड़े बहुत प्रसिद्ध हैं। है क्या भाई कोई यूपी का है तो तुरंत दो चार पेड़े की व्यवस्था की जाए। जगदीश चंद्र माथुर, मथुरा आएगी तो कृष्ण की याद आएगी, मेरी बांसुरी भौर का तारा जब दिखाई देगा तो माथुर की बांसुरी बजेगी। भौर का तारा दिखाई देगा तो माथुर कहेगा मेरी बांसुरी, और भौर का तारा देखने के बाद मेरी बांसुरी, रीढ़ की हड्डी, कलिंग विजय, कलिंग विजय, मकड़ी का जाला, ओ मेरे सपने। अब सेट करके बताओ सर, कोई बात नहीं। माथुर, माथुर की, माथुर साहब कहते हैं कि मेरी बांसुरी मैं तब बजाता हूं जब मुझे भोर का तारा दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि पहले तो मैं दिन में कभी भी बजा लेता था, लेकिन अब मैं सिर्फ भोर का तारा दिखाई देता है तभी मेरी बांसुरी बजाता हूं, क्योंकि कलिंग विजय के दौरान मेरी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई थी। कलिंग विजय के दौरान मेरी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई थी और मेरी रीढ़ की हड्डी पर एक मकड़ी का जाला बना दिया गया था। ओ मेरे सपने टूट गए। ये लो सेट हो गई। ओ मेरे सपने टूट गए। माथुर साहब ने कहा मैं मेरी बांसुरी भोर का तारा उगने के बाद बजाता हूं, क्योंकि कलिंग विजय के दौरान मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई और वहां मकड़ी का जाला बन गया। ओ मेरे सपने, मेरे सपने सारे टूट गए। आपको लगता है ये सर एकांकियां पेपर में आएगी क्या? आ गई आगे मैं मानता हूं आए नहीं आए, एक क्वेश्चन आए नहीं आए, लेकिन एक बात सोच के देखिए, अगर आपसे ये पूछा जाए कोई कहानी, उपन्यास, एक्सवाइजेड कोई भी विधा, और आपसे पूछा जाए कि ये कौन सी विधा है, उसमें से दो ऑप्शन ऐसे हों जो इनमें से कोई हो, तो आपको तुरंत पता लग जाएगा अरे ये तो वो एकांकियां हैं। दो में ही दिक्कत आती है। पढ़ने का कभी नुकसान नहीं होता है, मान के चलिए पढ़ने का कभी नुकसान नहीं होता है। और इस क्लास का एक, इस क्लास की एक खास बात बताता हूं, और जिम्मेदारी और जुनून की एक खास बात बताता हूं कि ये क्लास जब आप देख रहे होंगे उस वक्त आप कमेंट्स कर रहे होंगे, ठीक है, लेकिन आप सोच के देखिए, मुझे जाना भी था, बाहर जाना था, लेकिन मैंने क्लास रिकॉर्ड की, लेकिन मैंने घास नहीं काटा, ठेके वाले काम नहीं किए, मन से क्लास रिकॉर्ड की है, इसीलिए आनंद आना चाहिए। उपेंद्रनाथ अश्क, अश्क आ रहे हैं, पर्दा हटाओ, लक्ष्मी का स्वागत करो, पापी जोंक अंधी गली, पापी, पापी जोंक अंधी गली। चलिए उपेंद्रनाथ अश्क की बात करते हैं। उपेंद्रनाथ अश्क, जब आँसू आते हैं तो पर्दा हटा दीजिए। उपेंद्रनाथ अश्क, अश्क यानी आँसू, आँसू आते हैं तो पर्दा हटाओ। आप अगर यूँ याद करोगे उपेंद्रनाथ अश्क आ रहे हैं पर्दा हटाओ, याद नहीं रहेगा, भूल जाओगे। अश्क आते हैं तब पर्दा हटाओ और लक्ष्मी का स्वागत करो, क्योंकि लक्ष्मी आती है तो पापी, उस पापी का नाम है जोंक। जिंदगी और जोंक आपने पढ़ा होगा ना, वही जोंक है ये। तो लक्ष्मी का स्वागत करो, इसी लक्ष्मी का स्वागत करोगे तभी तो ये जो पापी जोंक है ये अंधी गली में भाग जाएगा, ये अंधी गली में भाग जाएगा, अंधी गली में भाग जाएगा। उपेंद्रनाथ अश्क आ रहे, अश्क, अश्क आते हैं तो पर्दा हटाओ, लक्ष्मी का स्वागत करो। लक्ष्मी का स्वागत करने से जोंक पापी, जोंक जो कि बहुत पापी है, जोंक जो कि बहुत पापी है, अंधी गली में भाग जाएगा। विष्णु प्रभाकर प्रकाश और परछाई, क्या बात कर रहे हो, प्रकाश और परछाई, प्रकाश में तो परछाई दिखाई देती है, कितना शानदार। प प्रभाकर, प प्रकाश, प परछाई, प्रभाकर के प्रकाश में परछाई दिखाई दी इंसान की। प्रकाश और परछाई, प्रकाश में परछाई इंसान की ही दिखाई देती है। हत्या के बाद माँ-बाप की क्या हालत होती है ये तो एक इंसान ही जान सकता है। हैवान जो होता है वो कभी नहीं जानता है, हैवान कभी नहीं जानता है। हत्या के बाद माँ-बाप ही जानते हैं हत्या के बाद माँ-बाप की क्या हालत होती है, एक इंसान ही इस बात को समझ सकता है। हत्या के बाद माँ-बाप की क्या हालत होती है एक इंसान ही समझ सकता है। ये बात यूँ याद रखना है ना। इंसान, इनकी दो तीन रचनाएँ बहुत बढ़िया है, मैं आपको बताऊँ, जैसे नाम भी अजीब से हैं, देखो अजीब से नहीं, ये रेखाएँ है ना, आ, ये रेखाएँ, एक और है इसी तरह से कि ये रेखाएँ, हम्म, याद नहीं आ रही भाई, एक रचना और है, हम्म, ये रेखाएँ, ये रेखाएँ, ये रेखाएँ, ये दायरे, दायरे। एक और बता देता हूँ, दस बजे रात, दस बजे रात है ना, दस बजे, अब देखो मतलब दस बजे रात, इसका यूँ मत कर देना रात दस बजे, ये ऐसे ही है दस बजे रात। एक है वह दोषी था, क्या वह दोषी था, दोषी था नहीं मतलब क्या वह दोषी था, एक्स्ट्रा लिखना चाहते हो क्योंकि इनकी भी एकांकियाँ खूब सारी है। क्या वह दोषी था, ठीक है। तो कितने शानदार है प्रकाश और परछाई, इंसान हत्या के बाद माँ बाप, ये रेखाएँ, ये दायरे, दस बजे रात क्या वह दोषी था, दस बजे रात क्या दोषी था। चलिए एक जैनेन्द्र कुमार की और बता देता हूँ। जैनेन्द्र कुमार की एकांकी, एक ही एकांकी मिलती है और उसका नाम है टकराहट।
क्या नाम है? टकराहट, ये नाम है। उदय शंकर भट्ट, ओ हो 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 भट्ट, ओम भट्ट स्वाहा। किसका? नेताओं का। मैं नहीं कह रहा, भट्ट साहब कह रहे हैं, मेरा मत कहना। एक ही कब्र में दस हजार, कॉमा, नेता अलग है, ठीक है, दस हजार अलग है, नेता अलग है। एक ही कब्र में दस हजार नेता, उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस का समय है। कब? 1935 का समय है। 1935 अधिनियम आया था ना, तो एक ही कब्र में, 1935 की बात बता रहा हूं मैं आपको, एक ही कब्र में दस हजार नेता वापसी के लिए प्रयास कर रहे थे, लेकिन बार-बार गिरती दीवारें देखकर नेताओं ने कहा एकला चलो रे। क्या कहा? एकला चलो रे। कितने शानदार हैं, है ना। और जब एकला चलने की कोशिश की तब उन्होंने देखा कि नए मेहमान, नए मेहमान पर्दे के पीछे से आ रहे हैं। पीछे देखो, पीछे, आपने सुना है ना वो, पीछे देखो तुम्हारे पीछे क्या है, पर्दे के पीछे नए मेहमान हैं। क्या है? पर्दे के पीछे नए मेहमान हैं। ऑफलाइन का आनंद लीजिए, ऑफलाइन का आनंद आना चाहिए, है ना। हाँ, निर्वाचन भी इन्हीं की है, ठीक है। स्त्री का हृदय भी इन्हीं का, स्त्री का, ये बहुत अच्छे हैं, ये भी एकांकी का, स्त्री का हृदय भी इन्हीं की है, पर्दे के पीछे भी इन्हीं के हैं। और एक और लिख लो, विष की पुड़िया, बस विष की पुड़िया। अब इनको, मैं तो इनको भी सेट कर दूंगा। देखिए 1935 की बात बताता हूं, एक ही कब्र में दस हजार नेता विष की पुड़िया खाकर, विष की पुड़िया खाकर, स्त्री का हृदय दुखाकर, 1935 की बात बताता हूं, स्त्री का हृदय दुखाकर, विष की पुड़िया खाकर, स्त्री का हृदय दुखाकर, विष की पुड़िया खाकर, विष की पुड़िया खाकर दस हजार नेता एक ही कब्र में वापसी की तैयारी कर रहे थे ताकि वो फिर से निर्वाचन में भाग ले सकें। लेकिन गिरती दीवारों को देखकर सबने कहा एकला चलो रे, क्योंकि पर्दे के पीछे से अब नए मेहमान निकल के आ रहे थे। पर्दे के पीछे से अब नए मेहमान निकल के आ रहे थे। अब इसके अलावा और आप क्या याद करोगे मुझे बताओ, है ना। हाँ, अंडे के छिलके, आप भी क्या याद करोगे? देखो, अंडे के छिलके सिपाही की मां, अंडे के छिलके सिपाही की मां, ये जो सिपाही की मां है, ये अंडों को अलग करके, उसके छिलके अलग करके सिपाही की मां प्यालियों में रखती है। क्या करती है? प्यालियों में रखती है, और प्यालियां टूटती है।
जो प्यालियां हैं, प्याली आप समझते ही हो, बताने की जरूरत नहीं, प्यालियां टूटती है, कमाल है। जैसे ही अंडे के छिलके मोहन राकेश की, मोहन राकेश की मां, मोहन राकेश जो कि सिपाही है, मोहन राकेश अंडे के छिलके सिपाही की मां जब प्यालियां में रखती है तो प्यालियां टूटती है। बहुत बड़ा सवाल है भाई साहब, बहुत बड़ा सवाल है। आखिर प्यालियां अंडे के छिलके से टूटती है, बहुत बड़ा सवाल है। और बीते, और रात बीतने तक, और रात बीतने तक इस सवाल का जो है हल ही नहीं निकला। रात बीतने तक जो है इस सवाल का हल ही नहीं निकला। मोहन राकेश अंडे के छिलके सिपाही की मां प्यालियों में जैसे ही रखती है प्यालियां टूटती है। बहुत बड़ा सवाल है, रात बीतने तक इस सवाल का हल नहीं निकला। आखिर अंडों के छिलके से कैसे प्यालियां कैसे टूट सकती है? मिरेकल है ये, कैसे टूट सकती है? सिपाही की मां प्यालियां में अंडे के छिलके रखती है, बहुत बड़ा सवाल है ये, कैसे टूटती है? आप इस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आखिर ये मोहन राकेश की जो, मोहन राकेश जो कि एक सिपाही है, सिपाही की मां जब प्यालियों में अंडे के छिलके रखती है तो वो प्यालियां टूटती है। ये बहुत बड़ा सवाल है, रात बीतने तक मुझे इसका उत्तर नहीं मिला है, आप इसका उत्तर जरूर दीजिएगा, वरना सज्जाद जहीर बीमार हो जाएगा, वरना सज्जाद जहीर बीमार हो जाएंगे। मैं पहले, पहले से बोल रहा हूं, सज्जाद जहीर बीमार हो जाएंगे और कमलेश्वर लहर लौट गई, कमलेश्वर की लहर लौट जाएगी और धर्मवीर भारती कहेगा कि लहर लौट गई इसलिए नदी प्यासी रह गई। कमलेश्वर ने लहर को लौटा दिया, कमलेश्वर कहता है लहर लौट गई, धर्मवीर भारती कहता है नदी प्यासी थी, नदी प्यासी थी, अरे कमलेश्वर तूने लहर लौटा दी, नदी प्यासी की प्यासी रह गई। वो सज्जाद जहीर बीमार हो गया, वो सज्जाद जहीर बीमार हो गया। मुझे बताओ इसमें ऐसी कौन सी चीज रह गई जो आपको नहीं आए, है ना? इसी तरह से बोला रह गई, मैं बताता हूं क्या रह गया, मैं बताता हूं आपको क्या रह गया। भगवती चरण वर्मा, भगवती चरण वर्मा को पढ़ना जरूरी है। ऐसा क्या है सर इसमें? भगवती चरण वर्मा ऐसा क्या है? भगवती चरण वर्मा सबसे बड़ा आदमी, मतलब एकांकीकार में आप अगर पढ़ोगे सबसे बड़ा आदमी है भगवती चरण वर्मा, सबसे बड़ा आदमी। और यह कहता है मैं और मैं दो कलाकार, कमाल है भाई, मैं और मैं दो कलाकार, है ना, चौपाल में मैं और मैं कल, दो कलाकार चौपाल में बुझता दीपक देख रहे थे। ये लो मैंने सारी एकांकियां बता दी। भगवती चरण वर्मा सबसे बड़ा आदमी है जो कहता था मैं और मैं दो कलाकार हैं, चौपाल में बुझता दीपक देख रहा था, चौपाल में बुझता दीपक देख रहा था।
आप मुझे बताएं कि इस क्लास में आपको आनंद आया कि नहीं आया? ईमानदारी से, मतलब कई बार एफर्ट इतने किए जाते हैं, वो कठोर हृदय स्टूडेंट कौन है जो वीडियो को लाइक नहीं करके जाते हैं? वो कठोर हृदय स्टूडेंट है कौन जो कि इसे शेयर नहीं करते हैं? ऐसे कठोर, तुम्हारा हृदय पिघलता नहीं है क्या कि कोई आदमी तुम्हारे लिए कितनी मेहनत कर रहा है? सर थे थारे वास्ते करो थे वीडियो में व्यूज घणा चाहो, व्यूज आगे सब बढ़ना चाहते हैं, आप भी तो बढ़ना चाहते हो, लेकिन अगर हम मिलकर बढ़ें तो कहां गलत है, कहां गलत है? तो इसीलिए मैंने आपको एक, एक आपसे रिक्वेस्ट की थी तीन चार दिन पहले, आपने शायद वो नहीं देखा होगा। मैंने आपको कहा था कि काफी मेल्स के कारण मुझे बड़ी दिक्कत हो रही थी अभी, इसीलिए कहता हूं आप जैसे यूट्यूब पर जाकर Ndc Classes सर्च करोगे, अपना चैनल आएगा, फिर इस पर क्लिक करोगे तो फिर अपना चैनल पूरा ओपन होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं चालीस के वाली फोटो लगी है और Ndc Classes एक, एक बैकअप चैनल है। ये क्या है, एक ये एक बैकअप चैनल है। कृपया करके इसे आप, अब तो ज्यादा हो चुके होंगे शायद मेरे ख्याल से, ये तो मैं क्लास पहले रिकॉर्ड की है मैंने, तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा जो है सब्सक्राइब करें। जितने स्टूडेंट यहां आ रहे हैं वो इसे जरूर सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। ये मेरा आपसे व्यक्तिगत निवेदन है और मैं जहां तक समझता हूं कि आप इसे स्वीकार करेंगे, है ना, ठीक है। तो अब मुझे बताएं आपको आनंद आया या नहीं आया? तो गुरुजी बहुत जबरदस्त आनंद आया, जहां तक मैं समझता हूं आपको फुल ऑफ आनंद आया, फुल ऑफ एंजॉय किया होगा आपने आज की क्लास में, ठीक है। और टेस्ट सीरीज अपनी चल रही है लगातार, और ये टेस्ट सीरीज है, ये टेस्ट सीरीज इसलिए बेस्ट है, एक इसमें बार-बार मुझसे अभी भी पूछा जाता है कि सर इसमें आप नोट्स दोगे क्या? अरे भैया मैं नोट्स दूंगा, आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, प्रिंट आपको खुद को निकालना पड़ेगा। अभी तक तो विज्ञप्ति आने के बाद मैं आपको बहुत कंटेंट दूंगा ताकि आपको गाइडों के चक्कर में फंसना ही नहीं पड़े। और अपनी भी बहुत शानदार किताब आ रही है, तैयार हो चुकी है, मैं अभी आते समय देखकर आया हूं फाइनल प्रूफ रीडिंग के लिए, ऑब्जेक्टिव के लिए, वापस जाकर इसे क्लियर करूंगा, है ना। तो आप इस टेस्ट सीरीज को लें ताकि आपको दो साल तक हिंदी से संबंधित एक रुपया कैसा होता है खर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अभी इस प्रकार से न करें कि बाद में लेंगे, बाद में लेंगे, ये बिल्कुल सही चीज नहीं है। हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन डाउनलोड करें, आने वाले समय में इसका नाम एनडीसी, अ, एप्लीकेशन इस प्रकार से करेंगे, चेंज करेंगे नाम, है ना। खैर आप सब समझ गए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर और शुभ रात्रि।